Hi guys, welcome back to my YouTube channel. I am Karishma और हम लोग आज करने जा रहे हैं फर्स्ट वीक जो शुरू हो रहा है हमारा फिफ्थ से लेकर इलेवेंथ तक रहेगा वैसे, लेकिन हम लोग आज सिर्फ फिफ्थ से लेकर एट्थ तक की currentaffairs करने वाले हैं। ठीक है, तो आइए currentaffairs स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। सबसे पहली करंट अफेयर जो हमें मिली है वो मिली है ट्वेंटी सेकेंड हॉर्नबिल फेस्टिवल, नागालैंड का फेस्टिवल है, बहुत इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जो नागा हेरिटेज विलेज में हुआ है। Governor of Assam and Nagaland both professor Jagdish Mukhi ji ने इनॉग्रेट किया है। दस दिन का ये फेस्टिवल, जिसको फेस्टिवल फेस्टिवल्स भी कहा जाता है, और इसका दूसरा नाम है धनेश बर्ड फेस्टिवल, जो कि स्टेट बर्ड है यहाँ का। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अलग से हटके क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है। इसको ऑर्गेनाइज कौन करता है? State tourism and art and cultural department. नाम है हॉर्नबिल फेस्टिवल और कौन सा एडिशन है? ट्वेंटी सेकेंड एडिशन है। अगले हम लोग जाते हैं in accordance with the data given by Reserve Bank of India. Reserve Bank ने एक डेटा दिया है जिसमें कहा गया है कि गुजरात ने सरपास कर दिया है महाराष्ट्र को to become India's leading manufacturing hub. तब से महाराष्ट्र बना हुआ था लीडिंग मैन्युफैक्चरिंग हब। पिछली बार जब न्यूज़ आई थी तब महाराष्ट्र था, लेकिन इस बार सरपास करके जो है गुजरात पहुंच गया है फर्स्ट पोजीशन पर। और इसका ग्रॉस वैल्यू एडिशन जो रहा है वो बढ़ा है 15.9% से। कौन से? Between financial year 12 to financial year 20। ये इंपॉर्टेंट हमारी, अ, वो है फिगर, इसको आपको याद रखना है। और बढ़ के कहाँ पहुँचा है? 5.11 लाख करोड़ पर पहुँचा है। तो ये हमें कुछ कुछ फिगर्स होती हैं जो हमें याद रखनी होती हैं, ज़्यादा फिगर्स हमें नहीं याद रखनी, लेकिन ये ज़रूरी है कि कितने परसेंट से बढ़ा है और किसके, अ, उसमें बढ़ा है कंपैरिजन में, ठीक है। और कितना हुआ है? 5.11 लाख करोड़ हुआ है, ठीक है। अगला हम लोग बात करेंगे डेनमार्क के विक्टर एलेक्सन और चाइना की Tai Tzu Ying male and female players बने हैं। कहा कौन से ऑर्ग-, उसमें, अ, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन अवार्ड्स के अंदर इनको दिया गया है। डेनमार्क के विक्टर एलेक्सन को male player of the award और चाइना के ताई जुंग यिंग को female year of the award दिया है, ठीक है। तो ये वाली इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आपको याद रखनी है ये वाली न्यूज़। इस तरह की स्पोर्ट्स रिलेटेड जो भी न्यूज़ होती हैं वो ज़रूर पूछी जाती हैं और इसमें सारा आप इसको डिटेल में पढ़ लेंगे, जो भी डिटेल इसकी, अ, चीज़ें हैं वो आप बिल्कुल पढ़ लेंगे ध्यान से। कुछ कुछ न्यूज़ हमें बहुत डिटेल में पढ़नी होती है और कुछ कुछ न्यूज़ होती हैं जो हमें सिर्फ वन लाइनर की तरह से पढ़नी रहती हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं इस बी डब्ल्यू एफ की, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की, इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं हॉयर लार्सन। पूरा नाम तो मुझे नहीं याद है, हॉयर लार्सन इनका लास्ट नेम है और हेडक्वार्टर्स कुआलालंपुर मलेशिया में है, सबको पता है, ठीक है। उसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ की तरफ हम लोग आ रहे हैं, India's E S F small finance bank. सबसे पहले अगर हम E S F small finance bank को पढ़ रहे हैं तो हम लोग क्या करेंगे, जान लेंगे कि E S F small finance bank जो है वो बना है fourth global assembly finance award 2020, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स की एसएमई फाइनेंस फोरम देती है, उसमें इसने फर्स्ट पोजीशन इसको मिली है। किस चीज़ के लिए? Honourable mention in best bank for women entrepreneurs. Women entrepreneurs के लिए बेस्ट बैंक की कैटेगरी में फर्स्ट रहा है E S F small finance bank. ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और मुझे लगता है कि मोस्ट प्रोबेबली आपको ये वाली जो करंट अफेयर है वो देखने को मिलने वाली है। और E S F small finance bank जो है वो 2017 में लॉन्च हुआ था, जिसके M D and C E O कौन है? कांडम्बली पॉल थॉमस साहब हैं। यही मैं आपको बता रही थी कि सब इसका स्टैटिक, आप कोई भी करंट अफेयर पढ़ रहे हैं, कुछ भी पढ़ रहे हैं, उसका स्टैटिक फैक्ट आप सबसे पहले कोई बैंक आता है उसकी टैगलाइन, उसका स्टैटिक फैक्ट आपको सबसे पहले पढ़ना है। कोई नई ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलती है, जैसे हमने बी डब्ल्यू एफ का पढ़ा, यहाँ पर ई एस ए एफ जो है वो 2017 में लॉन्च हुआ, एम डी सी ई ओ कौन है? पॉल थॉमस जी हैं। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे Indian American mathematician Nikhil Srivastava ji, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ मोस्ट प्रोबेबली पूछी जाएगी। Nominated for American Mathematical Society for first Spinfires award. ठीक है, किस चीज़ में इनको अवार्ड मिला है? ऑपरेटर थ्योरी को लेकर, जो सॉल्व नहीं हो पा रही थी, इन्होंने फाइनली वो सॉल्व कर दी है। निखिल श्रीवास्तव जी ने, मैथमेटिशियन है, इंडियन अमेरिकन मैथमेटिशियन है, और इन्होंने किन के साथ इनको ये अवार्ड मिला है? एडम मार्कस। ठीक है, और दूसरा नाम है यहाँ पर डैनियल स्पाइलमैन का। ये भी दो रेसिपेंट्स हैं जिनको मिला है। जो एडम मार्कल जी हैं वो स्विट्ज़रलैंड से हैं और जो डैनियल स्पाइलमैन हैं वो यूनाइटेड स्टेट से हैं। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं former governor of Tamil Nadu and Karnataka. ये तमिलनाडु के तो गवर्नर रहे ही थे, साथ में दो महीने के लिए कर्नाटका के गवर्नमेंट, गवर्नर भी रहे थे। नाम है कोनिजेती रसाइया। कोनिजेती रसाइया जी बहुत ही फेमस पर्सनालिटी, इनकी डेथ हो गई है अनफॉर्चुनेटली। 88 की आ, साल के ये थे, हैदराबाद में इनकी डेथ हुई है। ये ऑबिचरीज़ और डेज़ वगैरह मैं नहीं रखती हूँ, लेकिन जो बहुत इंपॉर्टेंट डेज़ हैं और जो बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑबिचरीज़ हैं खाली मैं वही इसमें लेकर आती हूँ, जो कि मुझे लगता है कि ये मोस्ट प्रोबेबली पूछी जाएंगी, मिस नहीं हो सकती हैं। ठीक है, उसके बाद एक स्टेट करंट अफेयर है कि त्रिपुरा जो बना है फर्स्ट इंडियन स्टेट बना है टू इंट्रोड्यूस वनाधिकार है। वनाधिकार से आपको पढ़ के ही पता लग रहा होगा कि वनाधिकार किस चीज़ के बारे में बात कर रहा होगा। वनाधिकार बात कर रहा है हमारे पट्टा के बारे में या फिर लैंड्स के बारे में बात कर रहा है। ठीक है, उसके बाद और दूसरी चीज़ उन्होंने क्या लॉन्च करी है, यूनियन मिनिस्टर जी ने, जो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के हैं मिनिस्टर गिरिराज सिंह ने लॉन्च करी है एन जी डी आर। और ये एन जी डी आर क्या है? एन जी डी आर है national generic document registration system है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट हम लोग जाएँगे, एक डे भी आया था, मुझे याद आ गया है वो डे क्योंकि मैं आप लोगों से बात कर रही हूँ इंपॉर्टेंट ऑबिचुरीज और डेज़ की। तो एक डे है जो है इंटरनेशनल बैंक्स डे, जो चार December को मनाया जाता है, इंटरनेशनल बैंक्स डे, और ये ट्वेंटी ट्वेंटी में पहली बार मनाया गया था, ठीक है। तो ये इस बार दूसरी बार बनाया गया है और फोर December आपको याद रखनी है, ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, पिछली बार तो नहीं आई है लेकिन किसी में शायद कभी पूछ ली जाए, इसीलिए आपने याद रखनी है, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे आज़ादी का अमृत महोत्सव, आपको पता ही है चल रहा है इस बार, ठीक है, पूरा साल आज़ादी का अमृत महोत्सव चलने वाला है, सेवेंटी फिफ्थ ईयर हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, ठीक है। Minister of state for electronics and information technology and skill development and entrepreneurship Rajeev Chandrasekhar ji, नहीं भी याद रखेंगे तो काम चल जाएगा, बस इतना याद रखना है इन्होंने क्या किया, इन्होंने रिलीज़ किया national strategy on blockchain. ये पूछा जा सकता है शायद कि नेशनल स्ट्रैटेजी ऑन ब्लॉकचेन अभी रिलीज़ की गई थी, वो किन के द्वारा रिलीज़ की गई, तो इनका नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है राजीव चंद्रशेखर जी के द्वारा। दूसरी चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है, India first indigenous server. India का पहला इंडिजिनस सर्वर क्या है? रुद्रा नाम है, जिसे डेवलप किया है सीडैक ने, centre for development of advance computing under the national super computing mission. कौन सपोर्ट करता है इस नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन को? MeitY and department of science and technology, DST and MeitY support करते हैं। सीडैक ने बनाया है रुद्रा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने याद रखना है। इस तरह से वन लाइनर आ जाता है, बिल्कुल ध्यान देता है हमें, जबकि हमने पढ़ा हुआ होता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात कर रहे हैं एविएशन मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने अनाउंस किया है new helicopter policy to set up dedicated hubs in corridors. Third कब इन्होंने दिया है? थर्ड हेलीकॉप्टर समिट जो फीकी ने ऑर्गेनाइज किया, मिनिस्टर ऑफ सिविल एविएशन था, और पवन हंस, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर आई है, बिल्कुल अलग से हटके एक नाम पवन हंस लिमिटेड करके आया है, एक कंपनी है, तो इसको आपको ज़रूर याद रखना है। फीकी है, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन है एंड पवन हंस है, ठीक है। तो कॉरिडोर्स बनाए जा रहे हैं। अब आपको याद क्या इसमें रखना है कि ये कॉरिडोर्स कहाँ कहाँ बनाए जा रहे हैं, ठीक है। तो एक टेन पॉइंट की पूरी इन्होंने जो स्कीम है वो दी है, रिपोर्ट, ठीक है, इन्होंने अनाउंस करी है, और उसमें इन्होंने कहा है कि दिल्ली को, मुंबई को, बेंगलुरु को और गुवाहाटी में चार इस तरह से इन्हें इन्होंने नाम लिए हैं जिसमें कि हेलीपैड आने वाला है, ठीक है। तो ये आपने चार नाम याद रखने हैं, दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर एंड ग्वालियर, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट किया थॉट लीडरशिप Forum on fintech infinity forum hosted by, किसने होस्ट किया है ये? इफ्सका, जिसके हेडक्वार्टर्स गांधीनगर गुजरात में है, गिफ्ट सिटी के अंदर है इफ्सका, under government of Indian collaboration with GIFT City, ठीक है, and Bloomberg's on third and fourth of 2021। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको किसने ये होस्ट किया ये ज़रूर याद रखना है, इफ्सका ने होस्ट किया है। इफ्सका के जो हमारे वो हैं चेयरमैन, उनका नाम है इंजीती श्रीनिवास जी, और इसके जो स्टैटिक फैक्ट्स हैं वो मोस्ट हर दो से दो साल में दो साल में छोड़ छोड़ के पूछे ही जाते हैं। पिछले साल भी इफ्सका का हेडक्वार्टर ipbspo के एग्जामिनेशन में पूछा गया था कि इफ्सका का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ठीक है। तो आपको याद रखना है थॉट लीडरशिप फोरम जो है किसके ऊपर, फिनटेक इन्फिनिटी फोरम के ऊपर, जिसको इफ्सका ने होस्ट किया है, नरेंद्र मोदी जी ने उसे इनॉग्रेट किया। इसमें पार्टनर कंट्रीज कौन रहे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एक तो ये फर्स्ट एडिशन था इस वाले फोरम का, इसके पार्टनर कंट्रीज रहे हैं इंडोनेशिया एंड साउथ अफ्रीका और UK, United Kingdom, South Africa and Indonesia इसके पार्टनर रहे हैं। और इसकी जो सब थीम रही है वो बियॉन्ड है विद अदर सब थीम्स, जैसे कि फॉर एग्जांपल जैसे beyond fintech beyond boundaries, fintech beyond finance, इस तरह से करके इसकी सब थीम्स रही हैं। नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं external affair minister S Jaishankar ji, कौन नहीं जानता इनका नाम। एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जी ने एड्रेस किया है fifteenth I O R Indian Ocean Region Conference Abu Dhabi के अंदर, ठीक है। इस कॉन्फ्रेंस की थीम क्या रही, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, कौन सी नंबर की रही है, फिफ्थ नंबर की रही है, इंडियन ओशियन रीजन की रही है, और कहाँ हुई है, अबू धाबी में हुई है, ठीक है। इसमें चेयर किसने किया है, श्रीलंकन प्रेसिडेंट, नाम है गोटाबाया राजपक्सा, इन्होंने चेयर किया है इसको, और इसकी थीम रही है Indian Ocean ecology economy epidemic, ये इसकी थीम रही है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने याद रखना है। उसके बाद हम लोग आते हैं पेटीएम पर। पेटीएम से आए दिन न्यूज़ आए जा रही हैं, इसीलिए पेटीएम की कोई भी न्यूज़ आती है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, आपने याद रखनी ही रखनी है। पेटीएम के स्टैटिक सबसे पहले तो आपको याद रखने हैं, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि पेटीएम से कोई ना कोई, कोई ना कोई न्यूज़ आए दिन आए जा रही है। अभी जो नेक्स्ट पार्ट टू रहेगा उसमें भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ पेटीएम से है, तो उसमें पढ़ाऊंगी मैं। अभी फ़िलहाल हम लोग पेटीएम के स्टैटिक्स याद रख लेते हैं कि पेटीएम जो है उसके हेडक्वार्टर्स जो है कहाँ है बताइए। उसके हेडक्वार्टर्स हैं नोएडा उत्तर प्रदेश के अंदर, और इसके फाउंडर एंड सीईओ का नाम क्या है, विजय शेखर शर्मा जी, ठीक है। इन्होंने पार्टनर किया है अमेजॉन वेब सर्विसेज के साथ to offer payment startup tool kit for entrepreneurs. Entrepreneurs को स्टार्टअप टूल किट प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, किसका, पेटीएम का और अमेजॉन वेब सर्विसेज का टाई अप है।
उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग पीएनबी की। एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन और बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़, पीएनबी ने लॉन्च किया है एंड्रॉयड ऐप किन के लिए? डिफरेंटली एबल्ड एम्प्लॉयज़ के लिए, पीएनबी प्राइड नाम से। PNB pride differently abled employees के लिए है। और ये इन्होंने एक्चुअली क्यों किया है, अभी क्यों रिलीज़ किया है? क्योंकि पीएनबी ने ऑब्जर्व किया international day of person with disability जो 3 December 2021, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि एक तो ये international day for, uh, person with disability वैसे भी एक डे है, ऊपर से पीएनबी ने इसके ऊपर एक एप्लीकेशन भी लॉन्च कर दिया, एंड्रॉयड एप्लीकेशन। अभी आईओएस यूजर्स के लिए नहीं है, बहुत जल्दी आईओएस यूजर्स के लिए भी आने वाली है। अभी फिलहाल ये एंड्रॉयड एप्लीकेशन है, नाम है पीएनबी प्राइड। इसमें, इसमें करेगा क्या, बेसिकली ये मॉनिटर करेंगे और इफेक्टिवली फॉलो अप करेंगे स्पेशल मेंशन अकाउंट बोरोवर्स के लिए जो कि स्पेशली और डिफरेंटली एबल्ड है। अब इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि एस एम एस क्या होते हैं, एस एम ए अकाउंट्स वो होते हैं स्पेशल मेंशन अकाउंट्स, जो कि जिनके अंदर क्या हो रहा है कि, अ, लोन रिकवरी जो है वो स्ट्रेस लोन्स बन गए हैं, उनमें लोन रिकवरी नहीं आ रही है, एनपीए होने वाले हैं, अभी एनपीए नहीं है, प्रोबेबल एनपीए हैं, वो होने वाले हैं, उनको स्पेशली मेंशन करा है और उनको एनपीए होने से बचाया जाए, ये होते हैं स्पेशल मेंशन अकाउंट्स, ठीक है। तो उनके लिए बनाया गया है पीएनबी प्राइड नाम का PNB pride CRMD module. उसके बाद हम लोग बात करेंगे आदित्य बिरला हेल्थ इंश्योरेंस ने लॉन्च किया है active health essential plan for senior citizens. इस तरह की एक और काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आती हुई आदित्य बिरला की तरफ से, उन्होंने सीनियर सिटीजन्स के लिए एक ऐप लॉन्च किया है, इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस लॉन्च किया है, नाम है active health essential. Active health essential है special needs of senior citizens को मीट करने के लिए। एक्टिव हेल्थ एसेंशियल किसने लॉन्च किया है? एक्टिव बिरला हेल्थ इंश्योरेंस ने लॉन्च किया है, ठीक है। अगर active, Aditya Birla health insurance की बात करते हैं तो इसकी हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और सीईओ इसके मयंक बथवाल जी हैं। नेक्स्ट जे एंड के बैंक से आती हुई न्यूज़, जे एंड के बैंक ने रिवाइज, लॉन्च किया है रिवाइज मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन। इसका क्या मतलब है कि पहले ही ऑलरेडी आ चुकी है, वो अभी जुलाई 2021 में ही ये एप्लीकेशन आई थी और अब इसका रिवाइज वर्जन आया है, नाम है एम पे डिलाइट, ठीक है। किसके लिए? पब्लिक के लिए एम पे डिलाइट इन्होंने लॉन्च किया है। इस, ये बेसिकली क्या है एम पे डिलाइट? इसका मतलब है कि ये इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं, जैसे कि आपकी अकाउंट डिटेल सारी इसमें मिल जाएंगी, ठीक है, डिपॉजिट्स आपके कितने हैं, एडवांसेस कितने हैं, आप कोई भी बिल पेमेंट कर सकते हैं, आप फंड ट्रांसफ़र की सुविधाएं आपको मिल जाती हैं, ठीक है। सारी की सारी चीज़ें इस तरह की आपको जो भी, अ, नॉर्मल, अ, जो बैंकिंग एप्लीकेशन है उसमें मिलती है। इसी तरह का जे एन के का एप्लीकेशन है, नाम है एम पे डिलाइट, याद रखना है आपको। अगर जे एन के की स्टैटिक फैक्ट की हम लोग बात करते हैं तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएंगे कि जे एंड के के स्टैटिक फैक्ट्स क्या हैं, ठीक है। सारे के सारे स्टैटिक फैक्ट जितने भी बैंकिंग से रिलेटेड स्पेशली होते हैं, उनकी टैगलाइन, हेडक्वार्टर्स, सब कुछ बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो आपको सारे के सारे याद होने चाहिए जो भी करंट में आ रहे हैं। उसके बाद हम लोग बात करेंगे गवर्नमेंट ने स्केल कमेटी, ठीक है, ये है एक्सपेंड कर दिया है इन्होंने, तीन मेंबर्स और बढ़ा दिए हैं स्केल कमेटी में। स्केल की फुल फॉर्म क्या है? Steering committee for advance local value added and exports. इन्होंने तीन नए मेंबर बढ़ाए हैं और तीन नए मेंबर कौन-कौन हैं? मनीष शर्मा जी हैं, Panasonic India chairman and CEO, Vikram S Kirloskar ji हैं जो कि टोयोटा के वाइस चेयरमैन हैं, और जलाल दानी जी हैं जो एशियन पेंट्स के को promoter as well as chairman हैं एडवर्ब टेक्नोलॉजीज़ के, ठीक है। ये किसके अंडर आती है स्केल कमेटी? ये फॉर्म की गई ministry of commerce and industry के under with department of D P I I T. हम लोग D P I I T आप लोग बहुत सुनते होंगे, ठीक है, department of promotion of industry and internal trade, ये इसके अंडर आती है। और गवर्नमेंट ने इसमें 1.97 लाख करोड़ 13 सेक्टर्स के अंडर 2021-22 में दिया था पी एल आई। ये पी एल आई क्या होता है? Productivity, production linked incentive schemes जो होती हैं उनके अंदर, क्योंकि steering committee for advance local value added and exports की बात हम लोग कर रहे हैं, इसके तीन मेंबर्स बढ़ाए गए हैं, तो गवर्नमेंट ने 13 की सेक्टर्स के अंदर 1.97 लाख करोड़ का फंड एलोकेट किया हुआ है 2021-22 के लिए। ये आपको याद रखना है, आपको इन तीनों के नाम याद रखने हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है ये तीनों के तीनों, मनीष शर्मा, विक्रम एस किर्लोस्कर एंड जलाल दानी जी। और कहाँ कहाँ ये लोग अभी फ़िलहाल किस पोस्ट पर हैं आपको ये भी याद रखना है, ठीक है। उसके बाद हम ऑबिचुरीज पर आ गए। Again obituary, senior journalist Vinod Dua ji, इनकी डेथ हो गई एट एज ऑफ 67 दिल्ली के अंदर। और इनके बारे में एक सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ आपको याद रखनी है वो ये है कि ये फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जर्नलिस्ट बने थे जिन्हें रामनाथन गोयनका एक्सीलेंस अवार्ड मिला था जर्नलिज्म के अंदर, फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जर्नलिस्ट थे, ठीक है, आपने ये याद रखना है। उसके बाद एक और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ ज़रूर कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेगी, अलका उपाध्याय जी अपॉइंट की गई हैं new chairman of N H A I, national highway authority of India, ठीक है। ये किसके अंडर आता है? Ministry of road development and highways. इसके, जो यूनियन मिनिस्टर हैं वो कौन है? नितिन गडकरी जी हैं, जिन्होंने बहुत बेहतर काम किया है अपने पूरे टेन्योर के अंदर जब से वो इस मिनिस्ट्री को संभालना शुरू किया है, ठीक है। इन्होंने किसको, अब ये बनी है तो इन्होंने किसको सक्सीड किया होगा? इन्होंने गिरधर अमाने जी को सक्सीड किया है, जिनको एडिशनल चार्ज दिया गया था चेयरपर्सन ऑफ एनएचएआई का। इनकी अपॉइंटमेंट से पहले अलका उपाध्याय जी जो हैं वो additional secretary department of rural development की। तो आपको कहाँ ये पहले थी वो सब भी याद रखना है, साथ साथ इन्होंने किसको सक्सीड किया है वो सब कुछ आपको याद रखना है। कुछ भी क्वेश्चन इसमें से पूछा जा सकता है, कोई भी इंफॉर्मेशन आप स्किप नहीं कर सकते हैं इस वाली में से। अगली ऑबिचुरी आते हुए शारदा मेनन जी, जो फर्स्ट वुमेन साइकेट्रिस्ट हैं थी इंडिया की, और ये लॉन्गेस्ट सर्विंग हेड थी इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ की, और ये पहली विमेन सुपरिंटेंडेंट बनी थी इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ की 1961 के अंदर। शारदा मेनन जी फॉर इंडिया की पहली विमेन साइकेट्रिस्ट, इनकी डेथ हो गई है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़रूर से आप लोगों को इसको पढ़ना है, ये शायद क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा। उसके बाद हम लोग बात कर लेंगे इंडिया एंड बांग्लादेश क्या ऑब्जर्व करने वाले हैं, मैत्री दिवस, फ्रेंडशिप डे और ऑब्जर्व करने वाले हैं 6 दिसंबर। एक तो आप ये याद रखेंगे इसमें से कि 6 दिसंबर जो है मैत्री दिवस के रूप में पूछा जा सकता है कि मैत्री दिवस कब होता है, 6 दिसंबर को होता है इंडिया का। किस इंडिया किसके साथ मिलकर मैत्री दिवस मनाता है, तो हमें ये भी याद रखना है कि इंडिया किसके साथ मिलकर मैत्री दिवस मनाता है, बांग्लादेश के साथ मिलकर। ठीक है, और ये पहला मैत्री दिवस है जो मनाने वाले हैं। ये कब डिसाइड हुआ था, जब आ, मैत्री दिवस हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने fiftieth national day of Bangladesh जो है वो अटेंड किया था, तब उन्होंने कहा था कि हम एक 6 दिसंबर को मैत्री दिवस बांग्लादेश के साथ मनाने वाले हैं। ठीक है, India one of the first countries था जिसने बांग्लादेश को के साथ बायलैटरल टाइज जो है स्टैब्लिश किए थे और रिकॉग्नाइज किया था बांग्लादेश को। ठीक है, ऑन 6 दिसंबर 1971 जब वो एक इंडिपेंडेंट कंट्री बना था। उसके बाद इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने स्टैब्लिश करने को कहा है Bangabandhu chair at University of Delhi. साथ साथ इंडिया ने कन्फर किया है Gandhi peace prize 2022 to Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman in recognition of his outstanding contribution. जैसे कि हमारे लिए गांधी जी हैं फादर ऑफ our nation, इस तरह से फादर ऑफ बांग्लादेश जो है वो बांगाबंधु जी हैं, जिन्होंने एक आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन दिया था उसके फ्रीडम पूरे रिवॉल्यूशन के अराउंड। ठीक है, उसके बाद हम लोग एट्थ दिसंबर की currentaffairs पे आ जाते हैं। आज हम एट दिसंबर तक ही करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम एट दिसंबर में एस बी एम, ये क्या है, स्वच्छ भारत मिशन अर्बन की बात करें, टू पॉइंट ओ लॉन्च किया, स्वच्छ टेक्नोलॉजी चैलेंज इन्होंने लॉन्च किया है। किन के लिए, entrepreneurial skills in waste management sector. Waste management sector को किस तरह से ज़्यादा बेहतर बनाया जा सकता है, क्या-क्या स्किल्स हैं जो वहाँ डिप्लॉय की जा सकती हैं ताकि वेस्ट मैनेजमेंट प्रॉपर हो सके। ठीक है, उस तरह का चैलेंज है। अब आपको क्या करना है, बहुत ज़्यादा डिटेल में मैं इसको आपको नहीं बता पाऊंगी। आपने क्या करना है, आपने ये बिल्कुल डिटेल में पढ़ना है। ठीक है, जी क्या टेक्नो क्या चैलेंज है, कितना अमाउंट का इसमें हमें रिवॉर्ड्स रखे गए हैं, ठीक है, कितने लाख का अवार्ड मिलेगा, क्या-क्या इसके अंदर कैटेगरीज हैं, बहुत सारी चीज़ें आपने पढ़नी है इसमें। ठीक है, सिर्फ मैं आपको ऊपर ऊपर से ये वाला बताऊंगी, लेकिन आपको ये मैं आपको बता रही हूँ कि ये डीप में पूरा पढ़ना है, कुछ भी पूछा जा सकता है, स्वच्छ भारत मिशन से कुछ भी पूछा जा सकता है। ठीक है, और दूसरी चीज़ मैं ये बता दें कि स्वच्छ टेक्नोलॉजी चैलेंज लॉन्च किया ministry of housing and urban affairs ने Swachh Bharat mission under mission two point O during a virtual launch occasion में। ठीक है? This challenge seeks entrepreneurial skills for India's waste management sector that can be further utilized by local bodies in implementing various components of S B M U two point O. इसका जो मैंने आपको वही बताया कि किस तरह से जो है हम बेहतर बना सकते हैं अपने अर्बन वेस्ट मैनेजमेंट को, और ये टेक्नोलॉजीज़ जो अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं वो इम्प्लीमेंट कर सकती हैं अपने वेस्ट मैनेजमेंट को बेहतर करने के लिए। ठीक है, उसके बाद हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ आने वाली है, जैसे कि हम लोग बोलते हैं कि ऐसे कुछ कुछ आ जाता है काजुवाड़ी वेटलैंड और ये सब वेटलैंड आ जाते हैं, या फिर पूछा जाता है कि ये कौन कुछ स्टेट के अंदर है, कुछ भी है। तो इसीलिए हमें याद रखना है कि काजुवाड़ी वेटलैंड जो है, जो कि तमिलनाडु के अंदर है, कहाँ, विलीपुरम डिस्ट्रिक्ट के अंदर, इसको डिक्लेयर किया है sixteenth bird sanctuary by Supriya Sahu. कौन है ये? एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट सेक्रेटरी हैं, ministry of environment forest and climate change के अंदर। तो आपको ये सारी ही सारी चीज़ें याद रखनी है। सुप्रिया साहू जी का भी नाम याद रखना है कि किन्होंने डिक्लेयर किया है, सुप्रिया साहू जी ने डिक्लेयर किया है, जो एनवायरनमेंट एंड फॉरेस्ट सेक्रेटरी हैं। सिक्सटीन बर्ड सेंचुरी बनाया है किसको? काजुवरी वेटलैंड को, जो तमिलनाडु के अंदर है। ये डिक्लेरेशन किसके अंडर हुआ? Sub section one of section eighteen of wild life protection act nineteen seventy two. उसके बाद हम लोग बात करेंगे काजुवेली वेटलैंड जो है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, शायद कुछ भी ना पूछा जाए पूरी न्यूज़ में से, और ये पूछ लिया जाए कि सेकेंड लार्जेस्ट बार्चिक brackish water lake in South India कौन है? काजुवेली वेटलैंड है। किस, तो अगर ये सेकेंड है तो फर्स्ट कौन है? पुलकित लेक जो है फर्स्ट है और काजुवेली वेटलैंड सेकेंड है। The recognition was first proposed by Principal Chief Conservator and Forest and Chief Wildlife Warden Shekhar Kumar Neeraj ji. ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फॉर your information है, पढ़ना है तो पढ़ लीजिए, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें जो पॉइंट्स हैं वो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं। ठीक है, उसके बाद हम लोग बात करेंगे C S C. C S C क्या है? Centre for science and environment और नीति आयोग ने मिलकर रिलीज़ किया है रिपोर्ट जिसका टाइटल है waste wise cities best practice in municipal solid waste management, a comprehensive knowledge on India's waste solid management. ये बिल्कुल उसी की तरह है जैसे कि हमने एस बी एम यू पढ़ा अभी, स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0, जिसमें हमने बताया कि किस तरह से हमारा जो वेस्ट मैनेजमेंट है उसको बेहतर किया जा सकता है, जिसमें म्यूनिसिपल जो बॉडीज़ हैं वो उसको इनकॉर्पोरेट कर सकती हैं अपनी प्रैक्टिसेस के अंदर। सेम टू सेम नीति आयोग ने और सी एस सी ने मिलकर पाँच मंथ्स की लंबी एक पूरी कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस की थी, रिपोर्ट बनाई, जिसमें उन्होंने क्या किया है इसके बारे में पूरी बात की है। ठीक है, अट्ठाईस सिटीज़ पंद्रह स्टेट्स में उन्होंने एनालाइज की और उसके बाद ये रिपोर्ट बनाई गई है। ये रिलीज़ की नीति आयोग के vice chairman chairperson Rajiv Kumar ji, क्योंकि चेयरपर्सन जो होते हैं वो तो प्रधानमंत्री होते हैं, तो ये वाइस चेयरपर्सन है। और सीईओ कौन है? अमिताभ अमिताभ कांत जी हैं और स्पेशल सेक्रेटरी के राजेश्वर राव जी हैं। ठीक है, और अलॉन्ग विद अब सीएससी की बात करें तो सीएससी की डायरेक्टर जनरल भी हमको पढ़ना पड़ेगा। Centre for science and environment की जो कौन है डायरेक्टर जनरल? सुनीता नारायण जी। सबके नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपको पूरा स्टैटिक भी मिल गया है कि किसने रिलीज़ की, तो पूरा स्टैटिक मिल गया। राजीव कुमार जी, अमिताभ कांत जी, के राजेश्वर राव और सबसे इंपॉर्टेंट नाम सुनीता नारायण जी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग आ जाएंगे Hindustan Aeronautics Limited, Bharat Electronic Limited and Indian Ordnance Factories को रैंक किया गया है top hundred arm producing companies as per the report of Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI के द्वारा। सिप्री ने top hundred arms producing companies में से दिया है H A L, B E L and Indian Ordnance Factory boards को। अब इनकी रैंक्स क्या क्या इंडिविजुअली रही हैं हम ये देख लेते हैं कि क्या इनकी रैंक्स रही हैं। जैसे कि एच एल की बात करें इंडिया से तो उसकी रैंक रही है सिक्सटी सिक्स, फोर्टी सेकेंड उसकी रैंक रही है। और बी ई एल की बात करें उसकी रैंक सिक्सटी सिक्स रही है। और वहीं इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड्स की रैंक सिक्सटी एथ रही है, ठीक है। यहाँ पर ये रैंक्स लिखी हुई हैं, एच एल से forty two, B E L sixty six and Indian Overseas Bank, Indian Ordnance Factory sixty eighth, ठीक है। और इनका ये हमें बताया गया है कि आर्म सेल्स जो हैं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की और भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड की और इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की इंक्रीज हुई है 1.5% से 4.0% से 0.2% से। किसके कंपैरिजन में? 2019 के कंपैरिजन में 2020 के मुकाबले, क्योंकि ये जो रिपोर्ट है वो 2020 की है, सिपरी ने जो दी है। काफ़ी इंपॉर्टेंट वो न्यूज़ है, आपने याद रखनी है। उसके बाद एक और बहुत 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 इंपॉर्टेंट न्यूज़, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये तो पक्का आपको एग्जाम में देखने को मिलेगी पक्का। Tokenization services for N T S to support tokenization of RuPay cards. अब टोकनाइजेशन क्या होता है, सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि टोकनाइजेशन एक्चुअली होता क्या है। तो पेफाई जो है ये पहला सर्टिफाइड टोकनाइजेशन सर्विस बना है। एन टी एस क्या है? एन टी एस है N P C I tokenization system. Tokenization basically पहले बात कर लेते हैं टोकनाइजेशन क्या होता है। तो आरबीआई ने एक गाइडलाइन निकाली अभी सितंबर 2021 में ही कि कोई भी मर्चेंट होगा, ठीक है, उसके पास कोई भी जो कार्ड डिटेल्स हैं ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के दौरान, या तो हम लोग ऑनलाइन कुछ ऑर्डर करते हैं या हम लोग कहीं फूड के लिए पेमेंट करते हैं कार्ड से, या कोई भी ऐसी हमारी कंपनीज हैं, कार्ड कंपनीज या हमारे बैंक्स हैं, उनके पास हमारी कोई भी जो कार्ड डिटेल्स हैं वो नहीं होनी चाहिए। वो एक टोकनाइज्ड सिक्सटीन डिजिट के उसमें होंगी फॉर्मेट में, जिनका रैंडम वो कुछ होंगी, उनका कोई मीनिंग नहीं होगा और उनको डिकोड नहीं किया जा सकता ताकि कस्टमर के साथ फ्रॉड ना हो, कस्टमर्स को लूटा ना जा सके। उसके लिए पेफाई जो है फर्स्ट सर्टिफाइड टोकनाइजेशन सर्विस बना है N P C I tokenise system के लिए, ठीक है। In this regard PayFi commerce fi commercial A I A P I application programming interface first digital payment platform becomes the first certified tokenization service for NTS supporting tokenization of RuPay cards. ये किसके लिए है? रुपे कार्ड्स के लिए। तो आपको ये भी याद रखना है कि रुपे कार्ड्स के लिए ही है indigenously. Tokenization of cards is an alternate of storing details with merchants, ठीक है।
उसके बाद हम लोग नंबर ऑफ एटीएम्स के बारे में बात करेंगे। Number of ATMs in India stood at over two point one three lakh. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आपको पूरी डिटेल में पढ़नी है, मैं पूरी डिटेल में आपको नहीं बताऊंगी, लेकिन हाँ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैं आपको बता दूंगी। The finance ministry announce the around two point one three lakh ATMs have been installed across India by the end of September 2021। इतने हमारे कितने two point one three lakh crore, two point one three lakh जो हैं वो, अ, एटीएम्स हैं बाई सितंबर 2021। और out of 2.13, 4% of ATM are installed in rural and semi urban areas. ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है। 4% जो है वो rural and semi urban areas के अंदर है। तो इसका क्या किस तरह से रहता है ना कि जैसे अगर कोई एटीएम लग रहे हैं हमारे, तो उनका रेशो क्या रहता है कि one is to two is to three का रेशो इनका रहता है कि अगर एक अर्बन में लग रहा है तो दो जो है वो सेमी उसमें लगेंगे और तीन जो है रूरल में लगेंगे। इस तरह से इनका बाइफर्केशन रहता है, इस पर्स इस रेशो के अंदर उनका इंस्टॉलेशन चलता है, ठीक है। और बाकी हम लोग बात करें according to Reserve Bank of India schedule commercial bank have installed two one three one four five A T Ms, two lakh thirteen thousand one forty five A T Ms till September twenty twenty one, ठीक है। अब एक और यहाँ पे term I white label A T Ms. बहुत लंबी क्लास हो रही है बट फिर भी क्योंकि मैं थोड़ा थोड़ा डिटेल में आप लोगों को बता दे रही हूँ और पूरे वीक का हम लोग रिवाइज करें, इसीलिए इतना टाइम हमें ले रहा है। वाइट लेबल एटीएम्स क्या होते हैं? वाइट लेबल एटीएम्स होते हैं जो भी कोई एन बी एफ सीज हैं, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन होते हैं, जो वो एटीएम्स लगाती हैं उनको वाइट लेबल एटीएम्स कहा जाता है। तो वो कितने इंस्टॉल हुए हैं? Twenty seven thousand eight thirty seven install हुए हैं, ठीक है। उसके बाद शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक की न्यूज़ आई आते हुए, शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक ने क्या किया है? अ, इसने पार्टनर किया है इंडिया गोल्ड के साथ to launch India first loan against digital gold. बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ज़रूर किसी ना किसी को उसमें पूछ देखने को मिलेगी क्योंकि जितनी भी बैंकिंग रिलेटेड न्यूज़ होती हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक, ठीक है, उन्होंने पार्टनर किया है इंडिया गोल्ड के साथ, लॉन्च किया है इंडिया का first loan against digital gold, ठीक है। उसके बाद seven I C I C I bank ने पार्टनर किया है फ्लिपकार्ट के साथ। ये ऑफकोर्स सबको पता है फ्लिपकार्ट क्या है। To offer instant 25 lakh crore का डिजिटल ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। डिजिटली आप ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी ले सकते हैं। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी क्या होती है कि जितना आप एक एक्स्ट्रा ओवरड्राफ्ट ही समझ ही आ रहा है कि आप एक्स्ट्रा अमाउंट उठा सकते हैं, कितने अमाउंट एक्स्ट्रा ले सकते हैं। 25 लाख का आप एक्स्ट्रा बोरोइंग कर सकते हैं। इंडिविजुअल सेलर्स और बिजनेस रजिस्ट्रेशन बिजनेसेस जितने भी रजिस्टर्ड हैं फ्लिपकार्ट के ऊपर 25 लाख तक, कौन है? आईसीआईसीआई और फ्लिपकार्ट।
ठीक है, उसके बाद हम लोग बात करेंगे आयरिस जियोमारा कास्ट्रो सेरीमिनाटो, शायद मैंने प्रोनाउंस ठीक किया होगा, आप याद रख लीजिए आयरिस शियोमारा, ये प्रेसिडेंट बनी है, फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट बनी है हॉन्डुरस की। जब इस तरह का कोई अपॉइंटमेंट होता है जो फर्स्ट वुमेन से कुछ भी रहता है तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर हॉन्डुरस की बात करें तो हॉन्डुरस के स्टैटिक फैक्ट्स हमको पता होने चाहिए। कैपिटल है हॉन्डुरस की तेगुसी, क्या नाम था, तेगुसी गल्पा, तेगुसी गल्पा शायद यही प्रोनाउंसिएशन आप लोग देख लेना। हॉन्डुरस की करेंसी लेम्पिरा है और ये नॉर्थ अमेरिका का एक कॉन्टिनेंट है, सॉरी नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट का एक कंट्री है हॉन्डुरस। ठीक है, इन्होंने किसको डिफीट किया है, नैसरी असफूरा जी को इन्होंने डिफीट किया और बनी है first women president of Honduras. उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ बैंकिंग सेक्टर के लिए, उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने इटारा डेविस जी को तीन साल के लिए अपना एम डी सी ओ बनाया और उन्होंने किसको सक्सीड किया है, नितिन चुग जी को सक्सीड किया है। नितिन, ये वाला एक ऐसा नाम था जो मुझे हमेशा याद रहा करता था अपने currentaffairs में, मतलब जैसे याद रखना होता है ना कि किसका कहाँ हेडक्वार्टर है, कौन एम डी सी ओ है, तो ये नाम मुझे हमेशा याद रहता था और ये भी अब चेंज हो गए। इन तो इन्होंने किन्होंने इनको सक्सीड किया है, नाम है इटियारा डेविस जी। ठीक है, उसके बाद Indian shuttler and two time Olympic medalist, कौन नहीं जानता इनको, पीवी सिंधु जी ने, वो जो कि वर्ल्ड नंबर सेवन प्लेयर हैं, इन्होंने जीता है silver at twenty twenty one badminton world federation. ठीक है, जो कहाँ हुआ, इंडोनेशिया के बाली में हुआ, नाम है twenty twenty one badminton world federation. और इन्होंने अगर सिल्वर जीता है तो गोल्ड किसने जीता, गोल्ड जीता है साउथ कोरिया की एन सी यंग ने जीता है गोल्ड। ठीक है, इसी के साथ हम लोग लास्ट स्लाइड पर पहुँच गए हैं, हमारा एट्थ जो है वो कंप्लीट हो गया है। तो मैं आपसे कहूँगी, देखिए बहुत मेहनत लगती है इस सब में, बहुत ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट होता है ये सब बनाने में। मेरे पास इतना टाइम ऑलरेडी होता भी नहीं है टू बी ऑनेस्ट, क्योंकि स्टार्टिंग से नौ बजे से लेकर शाम के सात बजे तक तो मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं होता, ना यूट्यूब के लिए, ना अपने पर्सनल पढ़ाई के लिए, ना अपने पर्सनल किसी भी चीज़ के लिए मेरे पास टाइम नहीं होता है। तो उस दौरान मैं कर, अपने खुद भी रिवाइज़ करती हूँ, फिर उसे बनाती हूँ पीडीएफ फॉर्मेट में या फिर पीपीटी फॉर्मेट में, नोट्स के फॉर्मेट में, और उसके बाद आप लोगों के सामने रिकॉर्ड करना, प्रेजेंट करना, तो it takes a lot of time. और अगर इतना इनपुट के बाद अगर मुझे नहीं आउटपुट वहाँ से मिलेगा, आप लोगों से अच्छे कमेंट्स नहीं मिलेंगे, या फिर मुझे जेन्युइन रिव्यू नहीं पता चलेगा कि मैं कैसा कर रही हूँ, तो it's a waste of my time only. क्योंकि इतना जितना मैंने सोचा था कि मुझे इससे फ़ायदा होने वाला है, उतना फ़ायदा टू बी ऑनेस्ट मुझे नहीं हो रहा है इससे।
क्योंकि मेरा टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जा रहा है, मेरा टाइम बहुत ज़्यादा लग रहा है इसमें। तो अगर आप लोगों को ये अच्छा लग रहा है तो please subscribe to my channel, बिना सब्सक्राइब किए मत जाओ, ठीक है। और जो भी आप लोगों को लग रहा है कि आप लोग को सजेस्ट करना चाहते हो, ज़रूरी नहीं है कि आप कमेंट करें तो पॉजिटिव कमेंट ही होना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि कोई चीज़ आपको नहीं पसंद आ रही है तो बताओ, कमेंट करो अपने जो भी है। अगर क्रिटिसाइज़ करना है तो क्रिटिसाइज़ करो, लेकिन एक हम्बल वे में, एक पॉजिटिव मैनर में, जिससे कि मैं इम्प्रूव कर पाऊँ। आपको बताओ कि क्या गलतियाँ लग रही हैं, और अगर आपको सच में अच्छा लग रहा है तो लाइक करो, ठीक है। अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो यार, और बार बार आओ चैनल पे। अच्छा क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करने की मैं कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि मैं भी आप लोगों के साथ ही अभी तैयारी कर रही हूँ, पढ़ रही हूँ, जॉब भी कर रही हूँ साथ साथ। तो अब मुझे मोटिवेशन मिलेगा आप लोगों के इससे। और चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, शायद कल वो मैं अपलोड करूँगी। Till then take care of yourself, पढ़ते रहिए, एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है, और अपना ध्यान रखिए। Bye bye.